जब से मैंने इस रेमेडी को बनाकर अपने बालों में लगाना शुरू किया है, मेरे बालों की ग्रोथ बहुत ही अच्छी हुई है। उसके साथ में मेरे बालों में बहुत ही अच्छी शाइन भी आई है और अब मेरा हेयर फॉल बिल्कुल भी नहीं होता है। पूरी तरीके से जो मेरा हेयर फॉल है वो कंट्रोल हो चुका है। देखिए, हर एक चीज़ केयर मांगती है। अगर आप अपने घर में नई गाड़ी लेकर आए हो तो क्या आपको ऐसा लगता है कि वो हमेशा नई रहेगी? नहीं, कुछ टाइम के बाद वो पुरानी होने लगेगी और उसके जो पार्ट्स है ना वो भी ख़राब होने लगेंगे। उसके बाद आप क्या करते हो, आप उसे फेंकते नहीं हो, बाहर नहीं निकाल देते, आप जाते हो उसकी सर्विस कराते हो। सर्विस कराने के बाद वो ठीक से आपकी गाड़ी चलने लगती है। तो इसी तरीके से अपना स्किन केयर और अपना हेयर केयर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, क्योंकि भाई ये भी सर्विस मांगते हैं। अगर आप इनकी केयर करना छोड़ दोगे तो आपका हेयर फॉल होना लाजमी है, आपका स्किन का डल होना भी लाजमी है। अगर आप रोजाना पाँच मिनट का टाइम भी अपने लिए निकालते हो तो आपका जो हेयर फॉल है ना ये भी नहीं होगा, उसके साथ में जो आपकी स्किन है ये भी डल नहीं होगी। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसा हेयर पैक जिसे बनाकर अगर आप अपने बालों में लगाते हो तो आपके बालों की बहुत सारी समस्याएं ऐसी हैं इसी से लगाने से ख़त्म हो सकती हैं। जैसे कि अगर आपका बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है वो भी ख़त्म हो जाएगा, बालों में बहुत ज़्यादा डेंड्रफ है वो भी ख़त्म हो जाएगा, बालों की ग्रोथ रुकी हुई है वो भी ख़त्म हो जाएगी, आपके बालों की ग्रोथ होना शुरू हो जाएगी, आपके नए बाल उगेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से मेरी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हो तो चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, वीडियो को कर देना लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर। चलिए देखते हैं आज की रेमेडी। तो आज की रेमेडी बनाने के लिए आपको सबसे पहले ज़रूरत पड़ेगी एक अदरक का टुकड़ा। जो मैंने यहाँ पे अदरक लिए, ये मैंने अपने बालों की ज़रूरत के हिसाब से लिए। आप इसकी क्वांटिटी कम या ज़्यादा अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग बढ़ा सकते हो, ठीक है, कम या ज़्यादा कर सकते हो। पहले मैंने इसको अच्छे से धो लिया है, साफ़ कर लिया। साफ़ करने के बाद आपको इसका छिलका हटाने की भी कोई ज़रूरत नहीं है, छिलके के साथ ही आप इसे अच्छे से ग्रेट कर लीजिए, यानी यानी कि मतलब इसे घिस लीजिए। जो भी तरीका आपको इजी लगे उस तरीके से आप इसका जूस निकाल सकते हो, क्योंकि मुझे इसका निकालना है जूस, ठीक है। तो मुझे ये वाला तरीका सबसे आसान लगा। इस तरीके से ग्रेट करने के बाद अगर आप इसे मिक्सी जार में डाल के पीसना चाहते हो तो आप पीस भी सकते हो, आप इसे कूटना चाहते हो तो आप कूट भी सकते हो, लेकिन मैंने इसे इस तरीके से ग्रेट कर लिया। अब इसका जो जूस है ना बहुत ही आसान तरीके से निकल जाएगा। अब मैंने इसको डाल दिया है एक छलनी के अंदर। डालने के बाद अब मैं क्या करूँगी, एक चम्मच की सहायता से इसे अच्छे से प्रेस करते हुए इसका जो जूस है सारा मैं निकाल दूंगी। तो यहाँ पे जितना भी इसका जूस था ना, कम से कम एक से दो चम्मच तो हो ही गया था और एक बाउल के अंदर स्टोर हो गया। अब ये जो अदरक का जूस निकला है ना एकदम प्योर है, इसके अंदर कोई भी केमिकल कोई भी मिलावट नहीं है, क्योंकि ये हमने खुद अपने हाथों से निकाला है। अब इसे और ज़्यादा असरदार बनाने के लिए आपको एक से दो चीज़ें और इसके अंदर डालनी है। ये मैंने डाला है लिवेंडर एसेंशियल ऑयल, इसकी मैंने चार से पाँच बूंदें इसके अंदर डाली हैं। साथ में मैंने डाला है एलोवेरा जेल।
जो मैंने यहाँ पे लिया है लिवेंडर एसेंशियल ऑयल, ये हमारी Hair growth करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। जो एलोवेरा होता है आपका जो हेयर फॉल हो रखा है उसे कंट्रोल करने में हेल्प करेगा, आपकी Hair growth करने में हेल्प करेगा, आपके बालों में शाइन लाने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर आपके दो मुँहे बाल हैं उन्हें भी मतलब ठीक करने में आपकी हेल्प करेगा। और लास्ट में आपको लेना है अरंडी का तेल यानी कि कैस्टर ऑयल। इस ऑयल के बारे में आप लोगों ने बहुत ज़्यादा सुना होगा, जो कि हमारी Hair growth करने के लिए नंबर वन है। अगर आप इसे किसी भी हेयर पैक में मिला के भी अपने बालों में लगाते हो तो आपकी जो Hair growth है वो बहुत ही जल्दी से और तेज़ी से होने लगती है। सारी चीज़ों को आपको अच्छे से मिक्स कर लेना है, मिलाने मिला लेना है। मिलाने के बाद अब आपको बताती हूँ इसे लगाने का तरीका। बहुत ही सिंपल सा इसका तरीका है। तो देखिए सबसे पहले तो अगर आपके बालों में ऑयल लगा हुआ है पहले से तब भी आप इस रेमेडी को लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और आपको लेकिन इसे लगाना है अपने बाल धोने से 30 मिनट पहले। अगर आपके पास में टाइम है 1 से 2 घंटे का तो आप इसे लगाकर 1 से 2 घंटे अपने बालों में लगाकर छोड़ सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। इतना टाइम नहीं है, सिर्फ आपके पास में आधा घंटा है तो आप इसे बाल धोने से आधे घंटे पहले अपने बालों में लगा लीजिए। मैं इसे लगा रही हूँ अपने रूट पे, क्योंकि कई लोगों के साथ ऐसा होता है जो उनके बाल है ना एकदम रूट से ही निकलते हैं और कुछ टाइम के बाद धीरे-धीरे करके मतलब गंजापन आने लगता है। और कई लोगों के जो बाल होते हैं वो बीच में से टूटने लगते हैं, मतलब कमज़ोर हो जाते हैं, उनके जो बाल है ना मजबूत नहीं होते। तो सबसे पहले तो आपको अपने रूट को ठीक करना है। रूट ठीक करने के लिए ये वाली रेमेडी आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो इसे मैंने लिया है एक मतलब कॉटन को डिप करके और इस तरीके से मैं इसे अपने रूट में लगा रही हूँ। पहले तो मैं इसे पूरी रूट में अच्छे से लगा लेती हूँ चारों तरफ से, और ऐसा नहीं कि कोई भी एरिया आपका छूट जाए, तो आपको अच्छे से इसे अप्लाई कर लेना है, लगा लेना है। लगाने के बाद आपको अपने बालों में, अपने सर में मतलब अपने रूट में आपको एकदम हल्के-हल्के हाथों से मसाज करनी है। ये मसाज आपको बिल्कुल भी रगड़ के नहीं करनी है। अब देखिए क्यों नहीं करनी है रगड़ के। पहली बात तो आपके जो रूट है ना वो पहले से ही कमज़ोर है, है ना? और अगर आप उन्हें और ज़्यादा रगड़ के मसाज करोगे ना तो आपके जो बाल है ना और ज़्यादा निकलेंगे। तो आपको एकदम आहिस्ता आहिस्ता अपनी फिंगर टिप से ही आपको मसाज करनी है, हल्के हल्के हाथों से करनी है। और आपको बहुत ज़्यादा अपने बालों के साथ कुश्ती नहीं लड़नी है, नहीं तो आपके पूरे बाल हाथ में ही आ जाएंगे निकल के, एकदम आराम आराम से। और पहले तो मैंने इसे इस तरीके से फैला लिया, पूरी रूट में फैला लिया। देखिए ये जो चीज़ें होती है ना नेचुरल चीज़ें, इनका पहली बात तो कभी भी कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है, बिल्कुल भी नहीं होता है। क्योंकि जो नेचुरल चीज़ें होती हैं इनका जो रिजल्ट है ना आपको थोड़ा सा मतलब लेट मिल सकता है इसका रिजल्ट मतलब, लेकिन ये बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होती हैं। अगर आप इन्हें रेगुलर लगाते रहोगे ना तो कुछ टाइम के बाद आप देखोगे कि आपकी जो समस्या है ना वो जड़ से ही ख़त्म हो जाएगी, जड़ से ही ख़त्म हो जाएगी मतलब। और जो वैसी चीज़ें होती हैं केमिकल वाली, वो तुरंत आपको रिजल्ट ज़रूर देती हैं, लेकिन वो परमानेंट इलाज नहीं होता है। वो फिर आप यूज़ करोगे तब तक ही ठीक रहेगा, फिर उसके बाद वैसे ही हो जाएगा। और इनसे अगर आप केयर करोगे तो आप लाइफ अपने मतलब लंबे समय तक आप निरोगी भी रह सकते हो, अपने बालों की लंबाई भी बढ़ा सकते हो, अपने बालों को हेल्दी रख सकते हो, स्ट्रॉन्ग बना सकते हो, अपनी स्किन को चमकदार बना सकते हो, अगर नेचुरल चीज़ों से अपना केयर करोगे तो। तो यहाँ पे लगाने के बाद अच्छे से मैंने पूरे अपने सर में की मसाज, मसाज करने के बाद इसे मैंने छोड़ दिया पूरे तीस मिनट के लिए। उसके बाद मैंने किया है बालों में शैम्पू। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बालों में शैम्पू किया, शैम्पू के बाद मैंने किया कंडीशनर और उसके बाद बाल हो गए मेरे बहुत ज़्यादा सिल्की, शाइनी और स्मूथ। अगर आप भी चाहते हो आपके बाल भी इसी तरीके से एकदम लॉन्ग रहें, स्ट्रॉन्ग रहें, शाइनी रहें, तो ये रेमेडी हफ्ते में दो से तीन बार आप जरूर लगाएं।
तो देखिए, ये तो मैंने आपको सिंपल सी home remedy बताई है। इसे आपको अपने बाल धोने से 30 मिनट पहले अपने बालों में लगाना है। लगाने के बाद अच्छे से मसाज कर लीजिए। उसके बाद आप अपने बालों में शैम्पू और कंडीशनर कर लीजिए और हेयर सीरम लगाना चाहते हो तो वो भी आप लगा सकते हो। इसके साथ में आपको एक छोटा सा काम और करना है जो आपके हेयर फॉल को कंट्रोल करने में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। अगर आप सुबह नहीं कर सकते, खाली पेट आपसे नहीं होता है, तो आप दिन में किसी भी टाइम कर सकते हो, लेकिन मैं कहूँगी अगर सुबह कर सकते हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, इसका ज़्यादा लाभ आपको मिलेगा। आपको करना क्या है, जब आप नाइट में सोने के लिए जाते हो, एक चम्मच आपको लेना है आंवला पाउडर। आंवला पाउडर ले लीजिए या फिर आप ले लीजिए त्रिफला पाउडर, दोनों में से कोई भी एक चीज़ ले लीजिए। लेने के बाद उसे एक गिलास पानी में, गिलास कांच का होना चाहिए और किसी धातु का नहीं होना चाहिए, कांच के गिलास में उसे डाल दीजिए, अच्छे से मिक्स कर दीजिए, कवर करके आप उसे छोड़ दीजिए। मतलब पूरी रात के लिए पानी में भिगो के आपको उसे छोड़ देना है। जब सुबह हो जाए खाली पेट आप उसे छान के और पी जाइए। उसके आधे घंटे के बाद आप अपनी चाय पी सकते हो, जो भी आपको ब्रेकफास्ट करना है आप कर सकते हो। ऐसा आप रेगुलर करिए, ये कंटिन्यू आप तीन महीने कर सकते हो, उसके बाद आप बंद कर दीजिए। महीने के बाद आप देखोगे आपके बालों की ग्रोथ इतनी अच्छे से होगी कि आप खुद बहुत ज़्यादा हैरान हो जाओगे। ठीक है, तो ये छोटे-छोटे टिप्स हैं जिनको आपको फॉलो करना चाहिए। तो ये थी मेरी आज की छोटी सी वीडियो, आप सभी को कैसी लगी बताना कमेंट्स करके। मिलते हैं कल नई वीडियो के साथ, नए ब्लॉग के साथ।